दोस्तो साल 2020 बॉलीबूट को इतनी गम दे चुका है कि बॉलीबूट इन गमों को चाहे के भी नहीं भूल सकता। एक के बादे एक फिल्मी सितारे पिछले दो महिनों में दुनिया को अलविदा कहे गए जिसमें बॉलीबूट के दिगज आभिनिताओं के साथ साथ कई सारे सिंगर्स भी मौजूद हैं। पहले दिगज आभिनिता इर्फान खान, रिसे कपूर और अब साजित बाजित की जोड़ी भी हमिसा हमिसा के लिए तूट गई। दोस्तो रभिवार को बॉलीबूट सिंगर बाजित खान 42 साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह गए। दोस्तो बाजित खान एक पॉपूलर हिंदी म्यूजिक कमपूजर के अलावा एक पिलीब्यक सिंगर थे। दोस्तो साजित बाजित की जोड़ी ने करीबन 7-8 साल की उम्र में ही संगित को सीखना सुरू कर दिया था। साजित बाजित के पिता उस्ताच सराफत खान एक भैतिन तबला बादक थे। सल्मान खान की फिल्म में प्यार क्या तो डन ना क्या से इस जोड़ी ने बॉलोबड में अपने गानों के सुरूआत की थी। दोस्तो साजित बाजित की जोड़ी ने सन्मान खान की कई सारी फिल्मों जैसे तुमको न भूल पाएगे, मुझसे साधी करोगी, गर्व, तेरे नाम, पार्टनर, गौर्ड तू से गिरेट हो, एक थटाईया जैसे अनिक फिल्मों में हिट सौंग दिये हैं। दोस्तो बात करें, बाजित खान की लगजरी लाइब के बारे में तो वो एक जमिन से जुड़े इनसान थे। आज वो जिस भी मुकाम पद थे, यहां तक पहुचने के लिए उन्होंने बहुत इस्टिरिगल किया था। दोस्तो मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक बाजित खा काम तक पहुचने के लिए साजट बाजित की जुड़ी ने काफी मेहनत की थी। दोस्तो बाजित खान पिछले 2-3 महिनों से होस्पिटल में भैती थी। लेकिन पिछले 2-3 दिन पहले उनमें कॉरूना की लक्षड दिखाई दिये। लेकिन कुछ मेडिया रिपोर्ट की मा तो उनका देहन्द कॉर्डियक अरेश्ट से हुआ है रिपोर्ट के मुताबिक उनको पिछले दो-तीन दिन से बेंटी लिटर पर रखा गया था बाजित खान को बरसुबा के कविस्तान में दफनाया गया जहां पर कुछ समय पहले दिग्ज आविनिता इर्फान खान को दफन रही थी दोस्तो कैसा लगा आपको बॉलीबोड इंडस्टिरी के दुखत जानकारी सुनकर आपने विचार कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर लखें और इसी पिकार की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल सांदर खबर को सस्क्राइब करें हमारे और वीडियो देखने के ल